हम मैं कई सारा क्यामिकर्स होते है, अब अब हम जो आज गया रिखने है, हम किसे के लिखे गया गजा रहे है कि कई वॉति होते होगी हम आजब काई हाज ती āपर्मेंट होती वॉति-एक पर्मेन थी खिंद है जा सकता है, बॉयल करके कुछ क्यांकर के हाल से दूर किया जा सकता है, लेकिन जो पर्मनेंट हाडनेस होती है उसे नहीं अटाया जा सकता है, तो हम यहां पर आज सबसे पहले तो हमारे पास वोर्टर सैंपल है, उसमें जो हाडनेस है वो कितनी है और उसको हम कैसे यह solution होता है. अब क्या होता है कि, जो Eragon Black Tea है, वो हमारा एक indicator होता है, जो हमें indicate करता है, color change करते है कि कब हमें reading start करनी है, कब when reading करनी है. Ammonia buffer solution क्था है, hardness को जएसे measure करता है, इस से हम से measure करता है, इस ते हम इसको measure कर पाते हैं. यह हमारा standard होता, ADP बनाते हैं, इस तरह हम patration कराके चल करते हैं कि hardness कितनी है, अब हम आगे सुझे के perform करेंगे, आए, अब हम perform करते हैं, hardness कैसे लिखाते हैं, यह जानते हैं, यह हमारा ब्यूरेक के stand है, इस पर ब्यूरेट लगा हुए, यह आप लोगो अब तक पता चल गए होगा यह ब्यूरेट के बारे, अब हम देख लेते हैं, हमर बास कौन-कौन से solution है, तो यह हमारा है ADTA, यह हमारा ammonium buffer solution, और यह हमारा रखा हुआ है ericom black tea, यह हमारे बास जो हमारे solution चाहिए है, वो है, अब हम सैंपल, हम क्या करेंगे, यह हमारी conical flask होती है, और यह measuring से अं हम जानते हैं कि कोई भी practical करने से पहले, कुछ भी करने से पहले हम इसको अच्छे से distilled water से wash कर लेते हैं, यह हमारे distilled water है, अब हम क्या करेंगे, जो हमारे पास ADTA का solution, इसको सबसे पहले, ब्यूरेट में fill कर लेते हैं, क्योंकि ब्यूरेट हमारा पहले से साफ किया हो रखा है, इसलिए हम इसमें direct इसको clip कर लेंगे, जो भी extra है उसको निकाल देंगे, हमने यह एक कोणिगर फ्लास्क ले लिया, अब हम क्या करेंगे, जितना हमें sample चाहिए, जो water हमें test करना है, यह हमारे बास sample का water है, इसे हमें test करना है, तो जितना हमें चाहिए, हम sample ले लेंगे, तो हम sample कितना भी ने सकते हैं, पच्छीस एमल, पचास एमल, सौ एमल, लेकिन हम यहाँ पर प्ची एमली लेंगे, यह हम पचास एमल सेंपर वेजर करके, यह पहले से मारा बॉश रखा हुआ है, इसमें हम ट्रांसपर कर लेंगे, यह मारा पास प्रिपट होती है, अब हम इसमें क्या करेंगे, इसमें इंडिकेटर डालेंगे, और अपना बॉफर सलुशन मेजर करेंगे, तो जो बॉफर सलुशन हमें डालना है, वह मेजर करके डालेंगे, तो इस पीपट की हाल से हम buffer solution को measure कर लेंगे, देखिए इसमें measuring number दिये हुआ है, यह एक एक centimeter की distance पे है, तो हम इसमें measure करके इसमें डालेंगे, ml पे, sorry, तो हम इसमें जो 50 ml हमने sample लिया, इसमें हम एक ml measure करेंगे buffer solution, यह देखिए, एक ml measure हुआ है, अगर हम इसमें मिला लेंगे बाद यह जो हमारा indicator है, अगर कॉम ब्राफ्टी, इसको हम इसमें 2-4 बन डालेंगे, यह देखिए हमारा कुछ red में, red color या brown color कहा सकते हैं, जो भी यह, wine red color में आये, अब हम इसको standard EDTA के हैं से titration कराएंगे हैं, तो titration कराते हैं, अभी हमने जो इसमें किया है, वो यहाँ पे initial reading हमें 0 दिखा रहा है, तो हमारी जो initial reading होगी, वो 0 होगी, अब हम इसको titrate कराएंगे, और देखिएंगे कि हमारी कितनी reading आती है, तो लिस्टार्ट करते, आयाम से titration कराएंगे, ताकि जब इसमें color change है तो हम इस पटा चले, और titration कराते समय हम इसको shake करते रहेंगे, तो सी अच्छे से, यह देखिए, इसका color अभी wine red से, अभी यह dark blue में है, dark blue color देख रहा है, यहाँ light की वज़े से आपको clear नहीं देख रहा होगा, तो यह हमारा change हो चुका है, color इसका, अब क्या करेंगे, हमारी यहांपर इतना हमें EDTA अपने standard व्यूज किया है, उसके EDTA इनोड कर लेते, तो यह हमारा कुछ हा रहा है, 2.5, sorry, 3.5 के ml के असपास आ रहा है, तो यह हमारा इतना EDTA है, इसमें close हुआ है, अब हम क्या करेंगे, आगे जारके अपनी calculation कर लेंगे, हम calculate करेंगे हमारे जो भी result आया है, हम calculate कर लेकी कि इसकी जो हमारा पस sample available था, उसका, उसमें hardness किती है, तो सो calculate करेंगे हम क्या करेंगे है, हमारे पस formula है, टोटल हार्डेस, mg per litre, csq3, जो भी होता है, जो हमारा standard EDTA used हुआ है, used EDTA है, इसकी जो भी पयवbereich बटला कर, बने गांजमें, divided by सब्सक्राच्पल ले आता, अगें लोग सब्सक्राच्पल, जिसना सेंपल ये तब ओम रख देंगें, तो हमारा जी लूज हुआ है, ओम वाई 3.5, इंटे 1000, अजी सेंपल ये तब 50 रहें, इसको जब करेंगें तो हमारा कुछ रज़र्ट है ना, 70 mg पर लिटर, तो जब एक लिटर में 70 mg, तो ये जब हमारी है, इसकी वैदू जो है, हम मुझेगे कोड में, तो कोड के अकोर्डिंग वह बताइजाती है, वह बताइजाती है, कि अगर आपकी वैल्स 0 से, 0 से 70 के बीच में है, तो वह water soft माना जाए है, तो 75, अगर 0 से 75 के बीच में है, तो मेदिम होता है, अगर 150 से 300 हो, तो वो हार्ड होता है, और अगर 300 से भी ग्रेटर हो जाए, अगर 300 से ग्रेटर हो जाए, तो वो गैरी हार्ड में गया जाता है तो हमने हें रिजर्ड के हाई से पता सकते हैं कि जो हमारा बोर्ड की वैल्व आ लिए है वो जिलो से 75 के बीच में आरी है, या जो हमने हमारे आपास ऑफिपल के आपा तो वो सौफ का उसे हम पीच सकते हैं तो यह हमारा की पैक्टिकल आज हे निगाए होता है यह पास हमें करना था कि hardness कितनी है अगर अगर हम इस लिए मतलब कैसे हटा सकते हैं इस hardness को कैसे हटाया जाए अगर यह करना है तो इस लिए आगे नेक्स्ट प्रैक्टिकल करना पड़ेगा अभी जो आश्टा हमारा प्रैक्किल था उसका बस यहीं तक है नहीं तक है कंपेड़ था अगर बस बस वाई प्रैक्टिकल करना उनके तक हैustे हैं तक है ладно